Hello guys welcome back to my channel आज दोपहर के बज रहे हैं दो और मुझे समझ में नहीं आ रहा मैं लंच में क्या बनाऊँ। सुबह नाश्ता तो हो गया था। मेरे बेटी के पैर में हो गया है फ्रैक्चर। तो डॉक्टर ने बोला उसको paneer ज़्यादा खाने के लिए। वैसे तो डॉक्टर ने अंडा बोला है, लेकिन हमारे यहाँ पे अंडा नहीं खाया जाता है। दूध वो ज़्यादा पीती नहीं है। सुबह देते हैं उसको ज़बरदस्ती दूध। तो paneer बोला है खाने के लिए, paneer लेके आए। कल paneer फ्राई करने, करके दिया था खाने के लिए, वो paneer भी नहीं खा रही थी। तो अभी मैंने सोचा चलो पनीर के पराठा बना देते हैं। तो उसी की तैयारी कर रहे हैं। धनिया, लहसुन, मिर्च ये सब काट लेंगे और फिर मिक्स करके उसके लिए बनाएँगे पनीर के पराठे। नॉर्मली बनाएँगे, सारी चीज़ें मिक्स करके भर के बना देंगे। एटलीस्ट किसी रूप में तो उसके पेट में जाए paneer. तो बस वही करने की कोशिश कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं। और देखिए आप लोग पूरे ब्लॉग में बने रहिएगा। आज मैं कोशिश करूँगी कि मैं शाम तक क्या क्या करती हूँ। दो बजे के बाद का ब्लॉग है ये। तो दोपहर तक, शाम तक मैं क्या क्या करती हूँ वो सारी चीज़ें मैं आपको दिखा पाऊँ। तो आप लोग प्लीज़ लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। चलिए।
अभी मैं प्याज काट लूँगी बारीक बारीक, क्योंकि अगर मैं प्लेन paneer भर के भर दूँ, बना दूँगी ना तब भी वो नहीं खाएगी। कल मैंने इतने अच्छे से घी में फ्राई करके उसको दिया था, उसने नहीं खाया। फिर सारा मुझे नमक लगा के, नमक डॉक्टर ने नमक paneer में डालने के लिए मना किया है, बट कोई चीज़ ना बच्चे नहीं मानते तो फिर गुस्सा आती है। तो अभी मैंने सोचा चलो मिक्स करके बना दे तो मैंने बारीक बारीक प्याज काट लिया है, लहसुन काट लिया है और धनिया काट ली है। इसमें अब मैं मिला दूँगी हल्का सा नमक, मैंने ज़्यादा नमक नहीं डाला ऐसे तो ये रखा रहता है स्प्रिंकल करने के लिए तो उसी से मैंने हल्का सा नमक डाल दिया। अब मैं इसको भर के, जैसे नॉर्मली पराठे भर, भरकर बनते हैं, बस वही करूँगी मैं, भरकर बना लूँगी। थोड़ा मुझसे ना आटा टाइट सन गया था, वैसे भरने के लिए मैं गीला ही आटा सानती हूँ, लेकिन आटा मुझसे थोड़ा टाइट सन गया था, इस वजह से थोड़ा भरने में प्रॉब्लम हो रही थी, भरने में क्या बेलने में प्रॉब्लम हो रही थी, बट कोशिश की मैंने कि चलो बन जाएँ, बना दें, खा लें ये। मुझे तो paneer ना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, किसी भी चीज़ में पसंद नहीं है। paneer का ना मुझे हाँ मुझे थोड़ा सा ना कढ़ाई paneer पसंद आ जाता है अगर मैं जाती हूँ कहीं रेस्टोरेंट वगैरह। बाकी paneer की कोई भी रेसिपी, चाहे वो पराठा हो, चाहे किसी चीज़ में पड़ा हो paneer, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आता है। पर अब बच्चे हैं, बच्चों को तो मेरे paneer की सब्ज़ी बहुत पसंद है। paneer मतलब ग्रेवी वाला हो, चिली paneer हो, कढ़ाई paneer हो, इनको तो बहुत पसंद है। लेकिन पर ये है कि ऐसे फ्राई करके या फिर ऐसे सूखा paneer, कच्चा paneer खा लेते हैं लोग, वो ये नहीं खा सकते। चलिए मेरे पराठे रेडी हो गए हैं और सॉस के साथ वैसे चटनी मैं बनाकर रख देती हूँ, दो तीन दिन चलती है।
खाना पीना हो चुका है, ठंड बहुत ज़्यादा पड़ रही है और पता नहीं कौन से स्टेट से अगर आप वीडियो देख रहे हो तो कहाँ पे पड़ रही है, कहाँ पे नहीं, बट यहाँ पे दिल्ली एनसीआर में बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है और बच्चों के पेपर भी चल रहे हैं, पता नहीं पेपर का भी यही टाइम क्यों फिक्स करते हैं ये लोग। तो हम इसको देखो बैठ के पढ़ा रहे हैं, ये पढ़ रहा है और जाना है मुझे ट्यूशन छोड़ने के लिए। तो पेपर चल रहे हैं, इस वजह से थोड़ा घर में भी पढ़ लेते हैं, थोड़ा ट्यूशन में भी। तो अब हम जाएँगे ट्यूशन छोड़ने के लिए और ट्यूशन वाला रास्ता बहुत ज़्यादा ख़राब हो रखा है। तो चलिए इन लोगों को स्वेटर वगैरह पहना देते हैं और उसके बाद फिर निकल पड़ते हैं अपने रास्ते की तरफ़।
अब हम जा रहे हैं ट्यूशन छोड़ने के लिए, इसको चलने में बहुत दिक्कत हो रही थी, लेकिन कल है मैथ का पेपर और मेरी मैथ कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है। इस वजह से मैंने बोला कि बेटा किसी तरह करके तुम कल कल चली जाओ, बाकी साथ तो सारा लर्न कराने वाला रहेगा तो मैं घर में ही करा दूँगी। और फिर शाम को हमारे यहाँ पे बनी चोखा बाटी। चोखा बाटी का अचानक प्लान बन गया तो हम लोगों ने फिर चोखा चोखा बाटी बनाने का सोचा। बाहर ही फैला के अच्छे से कंडे यहाँ पे मिल जाते हैं अच्छे से मतलब उपले वगैरह यहाँ पे मिल जाते हैं, आप ख़रीद कर ले आ सकते हो। तो हम लोगों ने उपलों में अच्छे से बनाया चोखा बाटी। और चोखा बाटी की मैं रेसिपी पूरी अलग से डालूँगी, ये वीडियो मेरा यहीं तक है, क्योंकि शाम को फिर बहुत ज़्यादा काम पड़ गया था तो मैं वीडियो एडिट कर नहीं पाई और डाल नहीं पाई। तो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कौन कौन खाता है चोखा बाटी और किसको किसको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं रेसिपी डालूँगी नेक्स्ट वीडियो में तो आप लोग वो भी देख लीजिएगा। ये वीडियो कैसा लगा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और कमेंट करिएगा। Bye bye.